तो दोस्तों, जापान की सबसे बड़ी ऑटोमोटिव कंपनी Honda अब भारत के अंदर ऐसे यूनिक चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्ड करने जा रही है, जिसकी ज़रूरत भारत को सबसे ज़्यादा है। और कंपनी इस काम को पूर्ण स्वदेशी रूप से भारत की कंपनियों की मदद लेकर के करने वाली है। और यहाँ पर ये चार्जिंग स्टेशन इतना ज़्यादा एडवांस होने वाले हैं कि हम अपने इलेक्ट्रिक व्हीकल को within one minute full charge कर पाएंगे। जी हाँ दोस्तों, Honda ने रिसेंटली अनाउंस किया है कि वो भारत के अंदर अपने दो यूनिक प्रोजेक्ट को लॉन्च करने वाले हैं, जिसमें पहली पोर्टेबल बैटरी और दूसरी swappable बैटरी सुविधा वो भारत के अंदर चालू करेंगे। और इस काम को कंप्लीट करने का काम करेगी Honda की ही subsidiary company Honda mobile power pack E. सबसे पहले स्टार्टिंग फेज के बारे में बात करें तो बेंगलुरु कर्नाटका में 2022 की पहली छमाही में कंपनी अपने कुछ इलेक्ट्रिक ऑटो, ई रिक्शा और कुछ टू व्हीलर्स को लॉन्च करेगी और उसके बाद अलग-अलग फेजेस में ये भारत के अलग-अलग शहरों में अपना परिचालन शुरू करेंगे। इसी के साथ में Honda mobile power pack E का कहना है कि भारत में ही बनाई गई बैटरियों का इस्तेमाल करके इस यूनिक इंफ्रास्ट्रक्चर को कंपनी बिल्ड करेगी। यहाँ पर जो बैटरी कैपेसिटी रहने वाली है वो एक पोर्टेबल बैटरी की लगभग 1.3 किलोवाट की रहेगी और यहाँ पर लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल किया जाएगा। और ऐसे यूनिक इंफ्रास्ट्रक्चर की भारत को सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि भारत में ज़्यादातर लोग अब इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को अपना रहे हैं और समय के साथ जो पेट्रोल डीजल व्हीकल हैं उनके जो प्राइस हैं वो इलेक्ट्रिक व्हीकल ऑलमोस्ट सिमिलर होने वाले हैं। सो ऐसे में एक बड़ी जनसंख्या इलेक्ट्रिक व्हीकल में स्विच होगी और ऐसे में इस इंडस्ट्री में भीड़ भी ज्यादा बढ़ने वाली है। सो लोगों का टाइम बचाने के लिए ये चीजें ज्यादा जरूरी हैं in compare to other electric vehicle. वहां पर चार्जिंग करने में चार से पांच घंटे, दो से तीन घंटे अलग अलग टाइम ड्यूरेशन में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को चार्ज किया जाता है, लेकिन ऐसे swappable बैटरीज की मदद से हम एक मिनट के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल को फुली चार्ज कर पाएंगे और टाइम और मनी दोनों चीजों को बचाया जा सकेगा। तो आप लोगों को क्या लगता है कि भारत के पूरे इंफ्रास्ट्रक्चर में ऐसे ही swappable बैटरीज का इस्तेमाल किया जाना चाहिए? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। भारत के ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को Subscribe जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।